मुसलमान चल रहा है या संविधान चल रहा है?
ब्रजेश जी, जब हमारी बहन ने झूठ की गठरी से अपनी बात शुरू की तो मुझे लगा कि कहीं ऐसा तो नहीं कि Samajwadi Party के दूसरे पर भी प्रवक्ता बैठ गए हों, क्योंकि झूठ की गठरी तो
अरे नहीं नहीं
नहीं, one by one, one by one please.
भारतीय जनता पार्टी के पास है।
हाँ,
बहुत हुई महंगाई की मार, अब की बार भाजपा सरकार, भाजपा सरकार, दूध और दही पर टैक्स लिया जा रहा है। अग्निवीर जैसी योजना लेके आए हैं, दो करोड़ रोजगार की बात करने वाले लोग आज जब हमारी डबल वन टू की महिलाएं वो बैठ के धरना प्रदर्शन करती तीन हजार रुपए बढ़ाने के लिए, तो उनको घसीट के इको गार्डन में लेके जाया जाता है और वहां से उनके जो रजाई होती है वो भी खींच ली जाती है। और सरकार क्या कहती है कि हमें तो पांच हजार और छह हजार रुपए पे भी काम करने वाले लोग मिल जाएंगे। तो हम तो नौजवानों की बात कर रहे हैं, हम जाति जनगणना की बात कर रहे हैं, हमने अपने पीडीए फॉर्मूले की बात की और जनता का समर्थन Samajwadi Party इंडिया गठबंधन को मिल रहा है। तो भारतीय जनता पार्टी का परेशान होना लाजमी है और हमारी बहन भी इसलिए परेशान है, वो पूछ रही हैं मुसलमानों की बात कर रही। अरे भाई, गुंडों की आप बात कर रही हैं, सुब्रत पाठक कल क्या कर रहे थे, किस पुलिस वाले को, को वो धमका रहे थे, क्या देख लेंगे? ये भाषा किसकी हो सकती है? ये भारतीय जनता पार्टी के अहंकार और घमंड की भाषा हो सकती है और उसी घमंड और अहंकार को जनता जवाब दे रही है। सातवां चरण जब तक आएगा जनता का जो गुस्सा है वो सातवें आसमान पे होगा।
तो आप मुझे बताइए, मैंने आपसे पहले सवाल में कि क्या मुद्दा चल रहा है जनता के बीच, आप लोग क्या महसूस कर रहे हैं कि कौन सा मुद्दा चल रहा है?
अभी तो चार चरण हुए भारतीय।
जातिवाद चल रहा है, संविधान चल रहा है, स्कीम्स चल रही हैं या जॉब्स चल रही हैं या झूठ चल रहा है?
देखिए ब्रजेश जी, जब जब भारत नहीं भाजपा ने जब नारा दिया चार सौ बार, उसके बाद इनके सांसदों ने कहा कि हमें संविधान बदलने के लिए दो तिहाई बहुमत चाहिए, तो बाबा साहब में भरोसा रखने वाले देश की जनता ने जो भारतीय जनता पार्टी पे भरोसा करती थी वो भरोसा उनका टूट गया, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी की सरकार में आरक्षण नहीं मिला। उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती हुई, जो आरक्षण ओबीसी को मिलना चाहिए था नहीं मिला। दिल्ली में पुलिस भर्ती हुई, जो आरक्षण ओबीसी को मिलना चाहिए था वो नहीं मिला। और अगर विपक्ष जाति जनगणना की बात करता है तो भारतीय जनता पार्टी उसको नकारने का काम करती है। तो सवाल यह है कि अग्निवीर जैसी आप योजना लिया है, UTTAR PRADESH में पेपर लीक होता है, आपके पास कोई जवाब नहीं है, आप नौजवानों को रोजगार दे नहीं पाए। किसानों की आय दुगनी करने वाले लोग, देश के प्रधानमंत्री जी जब दो हज़ार बाईस के विधानसभा चुनाव में UTTAR PRADESH में आए थे तो कह के गए थे कि छुट्टा जानवरों से किसानों को हम निजात दिलाएंगे। आज भी छुट्टा जानवर किसानों की फसल को चट रहे हैं। महंगाई कहाँ है वो किसी को बताने की जरूरत नहीं। आज सबके घरों का बजट बिगड़ गया है भारतीय जनता पार्टी के लोगों को छोड़ के। जनता तो परेशान है, जनता तो पूछ रही है कि आपने महंगाई का, बेरोजगारी का, किसानों के, नौजवानों के जो, जो, जो वादे किए थे उन वादों का, उन सपनों क्या हुआ?
तो ये सब तो आप जो बता रहे हैं ये तो बड़ी आदर्श बातें आप बोल रहे हैं, लेकिन ये फील्ड पर जातिवाद बहुत चल रहा है, ये कैसे?
नहीं तो जब हमने ब्रजेश जी इस बात को उठाया है कि ओबीसी का हक मारा जा रहा है और अगर हमने अपने 34 ओबीसी प्रत्याशी मैदान में उतारे हैं और सबको साथ लेके चलने का हम प्रयास कर रहे हैं, तो भारतीय जन भारतीय जनता पार्टी को दिक्कत होगी, क्योंकि ये तो कहते थे कि Samajwadi Party का ओबीसी का मतलब तो केवल यादव।
कितने उतारे हैं?
आज तो हम पूछ रहे हैं कि आपने कितने ओबीसी को टिकट दिया है, बताए भाजपा 80 में कितने ओबीसी को आपने टिकट दिया है, कितने दलितों को टिकट दिया है, आप आप क्यों नहीं बताते हो? तो सवाल यह है कि Samajwadi Party सबको साथ लेके चल रही है, हमने सबकी भागीदारी सुनिश्चित की है।
Thank you Fakhrul Hasan ji. Debate के दूसरे चरण में आपके बाकी विचार शामिल किए जाएंगे। प्रदीप।